हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। नेहा के किचन में आप लोग का स्वागत है। आज मैं ठेकुआ रेसिपी लेके आ गई हूँ। उसके लिए लेंगे 2 कप गेहूँ का आटा, एक बाउल में ली हूँ ताज़ी मलाई, एक बाउल से थोड़ा सा कम पिसी हुई चीनी और मैं इलायची पाउडर ऐड करूँगी। सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद अच्छा सा एक डो बना लेंगे। थोड़ा मुझे कम लग रहा था यहाँ आटा में मलाई, तो थोड़ा सा मैं ऐड की हूँ दूध। छोटी छोटी लोई बना लेंगे। ठेकुआ बहुत जगह इसको बोला जाता है, बहुत जगह खजूर बोला जाता है। छठ पूजा में ये बनता है। यूपी बिहार का छठ पूजा में ये प्रसिद्ध प्रसाद है। मेरे पास था साचा, ऐसे लगाएंगे हाथ में थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा लगाएंगे साचा पे ऑयल और सारे अपना ठेकुआ ऐसे ही बना लेंगे। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। मेरा बेटा लंच बॉक्स में इसे ले जाता है। दो तरह से मैं दिखा रही हूँ, एक गोल बना के दिखा रही हूँ, एक लंबे आकार में बना के दिखाई आपको। ऑयल को चेक कर लेते हैं। धीमी आंच पे सेकेंगे, क्योंकि धीमी आंच पे सेकेंगे तो अच्छे से अंदर से पक जाएगा। सारा ठेकुआ ऐसे ही फ्राई करना है हमें। खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है, क्योंकि ये मलाई इसमें डालते हैं तो मलाई से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। मेरे घर में बड़े और बच्चों सबको बहुत पसंद आता है ठेकुआ। अब ठेकुआ कह लीजिए या खजूर, मेरे घर में तो खजूर हम लोग बोलते हैं। इसको आप पानी में भी गूँथ सकते हैं। अगर आपके पास मलाई हो ताज़ी तो मलाई डालेंगे तो स्वाद बहुत ही बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है, बहुत अच्छा लगता है। सारा ठेकुआ ऐसे ही फ्राई करना है। जो बचे ठेकुआ है उसे भी फ्राई कर लेंगे। पलट पलट के सेक लेंगे। देखिए कलर कितना अच्छा आ रहा है। देखिए फाइनली लुक ऐसे है ठेकुआ का, बिस्किट जैसे लग रहा है। स्वाद भी बहुत अच्छा लगता है इसका। एक मैं तोड़ के आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितना अंदर से सॉफ्ट है, ऊपर से क्रिस्पी, बहुत अच्छा लगता है। आई होप कि मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए।